जिस बात का आपको इंतज़ार था वो होना शुरू हो चुका है। वो घड़ी आ गई है जब नरेंद्र मोदी के खिलाफ एक बड़े गठबंधन की तैयारी में पहला कदम आज रख दिया गया। ये कदम Bihar से होता हुआ दिल्ली तक पहुंचा और नीतीश कुमार ने राहुल गांधी से मुलाकात के बाद जो बातें रखी उसकी एक एक लाइन हम आपको बताते हैं। लेकिन उससे पहले हम आपको बता देते हैं कि Bihar से होता हुआ ये आंदोलन, जिसे कहा जा रहा है कि मोदी विरोधी लहर को अपने पाले में करना और उसको नरेंद्र मोदी को 2024 में बाहर कर देना सत्ता से, ये कैसे संभव होगा? तो सबसे पहले तो इस बात को आप आप जानिए कि नीतीश कुमार ने अचानक से अपना नाम विड्रॉ क्यों किया। ये बातें हम आपको लगातार बता रहे हैं कि कई ऐसे उदाहरण हैं इतिहास के पन्नों पर लिखे हुए हैं जिसको नीतीश कुमार ने अचानक से पढ़ लिया, उनकी नज़र पड़ गई। 77 उन्होंने देखा, उन्होंने छियानवे देखा और इस सब के बाद उन्हें पता चल गया कि ये जो गठबंधन है वो कहीं ना कहीं शेर की सवारी होगी। यही कारण था कि उन्होंने खुद को विड्रॉ कर लिया था और इसका नाम दिया था कि विपक्ष को एकजुट करने की कवायद में लगेंगे। हालांकि लालू प्रसाद जैसे ही इस बात की जानकारी उन्हें मिली तो सबसे पहले उन्हें गुस्सा आया कि नीतीश कुमार ने वादा किया था कि वो Bihar की कुर्सी छोड़ करके दिल्ली के लिए जाएंगे, लेकिन वो Bihar की कुर्सी छोड़ना नहीं चाहते हैं। तो लालू प्रसाद ने जैसे ही बुलावा भेजा, नीतीश कुमार दौड़े दौड़े उनके पास पहुंचे और लालू प्रसाद ने उन्हें वो सारे गुण सिखाए जो दिल्ली में जा कर के उन्हें करने हैं। यही नहीं, नीतीश कुमार के नाम पर जो देश भर के अलग-अलग राजनीतिक दल तैयार नहीं हो रहे थे, उसके लिए भी सारा सिस्टम जो है लालू प्रसाद ने पटना में बैठे-बैठे किया। ये सारी खबरें हम आपको बता चुके हैं, लेकिन इस खबर की जो मुख्य बिंदु है जिसके लिए हम आपके सामने आए हैं वो ये है कि दिल्ली पहुंचते ही सबसे पहले राहुल गांधी से मिलना और उस राहुल गांधी से जिस राहुल गांधी को लेकर के कांग्रेस का एक-एक वर्कर ये कह रहा है कि वो हमारे प्रधानमंत्री राहुल गांधी ही होंगे, तो ऐसी स्थिति में नीतीश कुमार ने जब विड्रॉ कर लिया है तो क्या राहुल गांधी को प्रधानमंत्री बनाने के लिए वो गए थे? ऐसा बिल्कुल नहीं है। नीतीश कुमार ने भले ही अपना नाम विड्रॉ कर लिया हो, लेकिन राहुल गांधी से मिलने का सीधा मकसद था कि वो राष्ट्रीय पार्टी, पार्टी हैं और, और कोई सपोर्ट करे या न करे, Bihar की सात पार्टी जिसमें कांग्रेस भी शामिल है और कांग्रेस के कॉन्सस के आधार पर ही उनको आगे बढ़ना पड़ेगा। इस सारी बातों को लेकर के, जैसा कि पहले भी हमने आपको बताया था कि सोनिया गांधी नहीं है देश में, अपनी माता के निधन के बाद वो वहाँ गई हैं और राहुल गांधी पूरी तरह से लीड कर रहे हैं। राहुल गांधी से मिलने के बाद नीतीश कुमार काफ़ी संतुष्ट नजर आए, क्योंकि जो भीतर खाने में चर्चा चल रही है कि नीतीश कुमार प्रधानमंत्री बनने के लिए तैयार हैं और कांग्रेस उन्हें प्रधानमंत्री पद देने के लिए तैयार है, बशर्ते कि ये स्थितियां पैदी हो, पैदा हो जाए कि 2024 में नरेंद्र मोदी को सत्ता से बेदखल कर दिया जाएगा और इसके बदले में कांग्रेस को उप प्रधानमंत्री का कुर्सी मिलेगा। ये चर्चाएं जोर जोरों पे हैं, लेकिन इन सब के बीच में ये पूरी कवायद जो है पटना में बैठ करके स्टेयरिंग, आपने देखा होगा कि गाड़ी जब चलती है तो ड्राइविंग सीट पर कोई और होता है और उसका स्टेयरिंग किसी और के पास होता है जब आप गाड़ी सीखते हैं। नीतीश कुमार जी भी प्रधानमंत्री की स्टेयरिंग को अपने हाथ में तो रखे हुए हैं, लेकिन कहीं ना कहीं ब्रेक और क्लच दोनों ही लालू प्रसाद के पास है। ऐसी स्थिति में नीतीश कुमार जो दिल्ली में कवायद कर रहे हैं, जो लोगों को जोड़ने और मिलने जुलने का कार्यक्रम कर रहे हैं, उसमें एक एक कार्यक्रम पर लालू प्रसाद की नज़र है और Bihar से अगर कोई बड़ा बदलाव होगा तो उसके जड़ में लालू प्रसाद होंगे। राहुल गांधी से मुलाकात हो चुकी है, अगली मुलाकात वाम दल के नेताओं से होनी है। उसके बाद देखिए क्या-क्या लिस्ट मिला है उन्हें लालू प्रसाद के द्वारा, किससे किससे मिलना है, ये सारा धीरे धीरे खुल करके सामने आएगा। लेकिन इतना तय मान के चलिए कि नीतीश कुमार भले ही इनकार कर रहे हों, लेकिन ये सब कुछ वो प्रधानमंत्री की कुर्सी तक पहुंचने के लिए ही कर रहे हैं।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली, nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।